नमस्कार स्रीमन नारायन नारायन आज 28 अक्टूबर दिन सनिवार खंड ग्रास चंद ग्रहन लग रहा है जिसमें मानिता है नौ घंटा पूरो सूतक काल होता है जो चार बज़ कर पांच मिनट पर प्रारम हो चुका है यह रात्री एक बज़ पांच मिनट पर असपर्श मध्य रात्री के समये में प्रारम हो जायेगा एक बज़ कर 44 मिनट मध्य रात्री में इसका ग्रहन लगेगा और दो बज़ कर 24 मिनट पर इसकी मुक्ष रात्री जैसा कि आप ये चंद्रमा देख सकते हैं, आज इनका खंड ग्रास ब्रहन लगने वाला है. तो अब आपको ये बताना चाहता हूं कि आगे इसमें क्या आपको करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए? फर्ष्ट इसमें आपको नहीं करने वाला चीज है सुतक काल के समय से ही आपको खाना पीना नहीं करना चाहिए, किसी सुनसान जगह पे अकेले गुमना नहीं चाहिए, और तेल का मर्दन नहीं करना चाहिए, इसमें एक और चीज धान देने वाली बात है कि इसमें बच्चे बुजूर अस्वस्थ बेखती बीमार बेखती उन पर ये नहीं लागू होना चाहिए चुकि उनको ध्यान देने की जवरत होती है अब इसमें सुतक के समय में आपको भगवान का सुमिरन करना चाहिए इसमें अगर आपको बगला मुखी मंत्र याद हो अस्मिरन हो तो आप उसका आप अपने परिवार जनों के साथ श्रीमन नारायन नारायन ऐसे जब कर सकते हैं श्रीमन नारायन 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 लक्ष्मी नारायन नारायन और आप आगे इसकी जानकाली रखें कि अगर आपके धर में भवान का मन्दीर है तो उसके उपर परदा रखें उनके सामने न जाएं और आप एकांत वास में अपने परिवास जनों के साथ भुवान का सुमिरंड करें और इसके पश्चार आप जब रात्री के बाद आप सुबह में जब आप जगते हैं ब्रह्म बेला में तो आप अशनान कीजिए अशनान करने के बाद अपने घर में संजयोग वास आपका एघर में खाना पीना अगर बचा हो तो उसमें तुलसी का पत्ता डाल दें या कुषा हो उसे आप उसमें रख दें उसका वेग्यानिक मानने चाहिए है कि जो किरने आती है जहरेली किरने जो होती है वो आपके अन और जो पदार्त है उसको दुसित कर इसलिए आप इसको जो है तुलसी का पत्ता और जल छिड़कते हैं वहां कुषा भी रख सकते हैं इसके अलावे तो उससे क्या हो कि वो वर्जीत रहेगा वहां पे वो किरनों का प्रभाव नहीं पड़ेगा तो इसके बाद आप जब सुबह में इसनान ध्यान करने के अगर आप महां गरीबों को दान करने के लिए बस्त गाय को अचारा और पसुपक्षियों को भी आप कुछ दे सकते हैं छोटे यह जो है ओजीव जन्तु और मनुष्य को बचाओ के लिए आप इसमें जमाननिता के अनुसार बहुजन हिताए, बहुजन सुखाए को धारन करते हुए अपनी भावनाओं में इसको रखते हुए आप यह कारी कर सकते हैं इसके साथ ही मैं आपसे सादर्व नमस्कार करता हूँ और आगे फिर आपसे मिलने का उमीद करता हूँ धन्यवाद